एकमात्र आधार जो बनने वाला है वो है कुर्मी समाज का पॉपुलेशंस। सो कुर्मी कास्ट का पॉपुलेशंस क्या है, कुर्मी समाज का हिस्ट्री क्या है। So in this video we are completely going to focus the Kurmi Samaj history. तो कुर्मी समाज के हिस्ट्री के कीवर्ड पे यदि आप सर्च करते करते इस वीडियो तक आए हैं तो मैं आपको जानकारी में देना चाहता हूं कि ये video completely based on the Kurmi Samaj history. So you and all welcome. Okay, Asar Education always welcome to all its viewer. That is very precious for myself and channel also. Welcome दोस्तों, आज चलते हैं हम समय नहीं नष्ट करते हुए। आप जानते हैं कि कुर्मी समाज एक बहुत ही गरिमा युक्त समाज है, जो भारतीय समाज और सनातन हिंदू धर्म की यदि हम बात करते हैं तो इम्पोर्टेंट तो है ही, लेकिन जनजातीय समाज का भी एक इतिहास जो है कुर्मी समाज के अंदर रहा है, वो सब भी है। साथ ही इस वीडियो के आधार पर जो मैं आज बात करने वाला हूं उसमें मैं एक आपको ओवरऑल पॉपुलेशंस की भी बात करूंगा, बता दूंगा कि पूरे सभी राज्यों में कुर्मी समाज का पॉपुलेशंस क्या है। इसलिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, आपको काफी कुछ जानकारी यहां से मिलेगा, ऐसा मेरा मानना है। दोस्तों इसके साथ ही इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज Like Share एंड अपना प्यारा छोटा सा सब्सक्राइब करके हमारे चैनल के मेंबरशिप ले लीजिए, क्योंकि इससे क्या है कि हमारे एक फैमिली बेस्ड तैयार होता है जो आप सबको बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन मिलता रहता है। तो चलते हैं दोस्तों, कुर्मी समाज के हिस्ट्री के ऊपर हम आपको कुछ बात करने। So in this video is important, Kurmi is a festival of gratitude and gratitudes and prosperity celebrated by the planting the worshipping the branch of the kar, uh, the karma tree. It is uh, usually held in the month of September and October. होता क्या है कि यदि हम पहले ही आपको बताएं कि कुर्मी समाज एक बहुत ही स्वाभिमानी समाज है, देशभक्त समाज है, राष्ट्रीय और राष्ट्रीयता के साथ जो है कोई भी तरह के खिलवाड़ी इन्हें जो है स्वीकार नहीं है। हमेशा ये बहुत ही धार्मिक समाज होते हैं, धार्मिक प्रवृत्ति के समाज होते हैं और धार्मिक प्रवृत्ति के साथ होने के साथ जो है वो नेशनलिस्टिक सेंटिमेंट जो है कुर्मी समाज के लोगों में बढ़ा है। ये जो है सेंटिमेंट की यदि हम बात करते हैं, नेशनलिस्ट सेंटिमेंट क्या है? नेशनलिस्ट सेंटिमेंट है कि बहुत सारे जगहों पे ऐसा देखा गया कि इवन वो कुर्मी समाज के अपने लीडर को छोड़ के जो है कोई नेशनलिस्ट सेंटिमेंट के लीडर को जो है वोट करके नेशनलिस्ट आइडिया को और भी ग्रोथ करने में मदद करते हैं। इसलिए कुर्मी समाज अपने आप में ही बहुत ही महान है, स्वाभिमानी। हम ऐसे समाज के जो है नमस्कार करते हैं और चलते हैं आज आपको कुछ बात बताने। देखिए बात क्या है कि कुर्मी समाज जो है वो आपको इतने बड़े बड़े शख्सियत से भरे हुए हैं कि इनमें कोई मतलब यदि आप कहें ना कि मुख्यमंत्री, या कोई ऐसे एमएलए, एमपी, इन सब की यहाँ पे कोई मतलब इन समाज के अंदर ऐसे महासागरीय कुंभ है महात्माओं के, महान लोगों के, कि यदि कोई छोटे मोटे राजनीतिज्ञ इस समाज से है तो उन पे जो है ये ध्यान भी नहीं देते, इन पे ये ध्यान भी समाज नहीं देते। ये नेशनलिस्ट सेंटीमेंट के साथ हमेशा बने हुए हैं। समय बीतता गया और इनकी इतिहास में बढ़ोतरी होते गया। कुर्मी समाज का जो है बहुत सारे राजनीतिक पहलू है, हर एक एक व्यक्ति जो है वो डेवलप माने जाते हैं इस समाज के। क्या क्या जानकारी है? देखिए, नीतीश कुमार जैसे चीफ मिनिस्टर हैं बिहार के, लेकिन उससे पहले यदि हम कहें तो ज्योतिरादित्य सिंधिया भी जो है कुर्मी समाज से आते हैं। उसके बाद जो है नवीन रामगुलाम राम गुलाम भी जो है वो कुर्मी समाज से आते हैं। उसके बाद आप यदि कहें तो अनु अनुप्रिया पटेल भी कुर्मी समाज से आते हैं। ओके, छेदी जगन भी कुर्मी समाज से, भूपेश बघेल भी कुर्मी समाज, देव पटेल भी, लॉर्ड राम भी कुर्मी समाज से, तो शिवाजी महाराज भी कुर्मी समाज से, पृथ्वीराज चौहान भी कुर्मी समाज से। अब आप समझ सकते हैं जिनके आदर्श जिनके आदर्श पृथ्वीराज चौहान हों, जिसके आदर्श शिवाजी महाराज हों, ठीक है, वो समाज क्या छोटे मोटे लीडर के इंस्पिरेशंस को मानेगा? नहीं मानेगा। यदि पॉलिटिक्स के लिए कोई लीडर नेशनल सेंटीमेंट को खो भी देता है तो ये समाज में सबसे बहुत महत्वपूर्ण बात है कि ये जातिवाद बिल्कुल नहीं करते हैं। जातिवाद नहीं, एक नेशनल सेंटीमेंट के साथ जो है चलते हैं, क्योंकि इनकी इंस्पिरेशन बहुत ही ऊपर से आता है। इनको अपने समाज में ऐसे इंस्पिरेशन देने वाले लोग हैं जो राष्ट्र के लिए कुछ भी किए हैं। ठीक है, आप मुगलों काल से देख सकते हैं कि शिवाजी महाराज का क्या योगदान महाराष्ट्र में और हर जगह, मतलब भगवान है वो लोग, समझे ना। तो इस यही बात है। अभी चलिए कुर्मी समाज के हम आपको कुछ जो है, कुर्मी समाज हिंदू कृषक जाति है, साथ ही जन्मभूमि और कर्मभूमि, कर्म वृक्ष की तरीके से ये पूजा पाठ करते हैं, कर्म की वृक्ष को पूजा पाठ करते हैं। ये हमेशा जो है किसानी समाज है। किसान समाज भारत की जब हम कहते हैं तो जो अंग्रेज आया हमारे भारत के अंदर, तो उसमें क्या था, अंग्रेज किसान समाज को लेकर बहुत गलत टिप्पणी भी की है, क्योंकि अंग्रेज का मानना था किसान समाज मतलब क्या होता है कि शूद्र कैटेगरी, ये वर्ण व्यवस्था में सभी किसान समाज को डाले। लेकिन कुर्मी समाज भी प्राचीन क्षत्रिय समाज है और किसान समाज होने का बाद जो है वो किसान जो है वो वैभव की बात है, प्रतीक है। हमारी जो सनातन परंपरा है, हिंदू परंपरा है, उसमें कभी भी किसान को अनादर नहीं, भगवान का स्वरूप अन्नदाता कहा जाता है। तो अब समझ सकते हैं। लेकिन जो वेस्टर्न फिलोसफी है वो किसान समाज को या किसान लोगों को कम आंकते हैं, या क्योंकि उनका जो वेस्ट है वो बहुत ही अलग तरीके से उनका समाज डेवलप हुआ है, जबकि हमारा जो इंडियन समाज है वो अलग तरीके से डेवलप हुआ है। आप सब जानते हैं इस बात को कहीं ना कहीं से। तो कुर्मी समाज जो है वो हिंदू कृषक जाति है, जो मुख्य रूप से उत्तर भारत के पूर्वी गंगा के मैदान में पाई जाती है। यदि हम कुर्मी शब्द की उत्पत्ति से देखें तो आप महर्षि कूर्म भी जानते हैं कि महर्षि कूर्म कौन थे, जो आपको जम्मू कश्मीर वाला प्रांत था और वहाँ पे महर्षि कूर्म और उससे जो है कश्मीर, इस तरीके का जो है इतिहास भी है। लेकिन उस इतिहास को हम आगे थोड़ा सा बात करेंगे। लेकिन जैसे कि आदिवासी भाषा के लिए है, उसी प्रकार से कुर्म भाषा भी एक है और जो एक संस्कृति की ओर इशारा करता है। कुर्मी एक सांस्कृतिक परंपरा है। कुर्मी कृषि कुटुंब या कुटुंबी शब्द से बना हो सकता है, ऐसा परफेक्ट नहीं, कई सिद्धांत होते हैं। आप जानते हैं कि किसी भी शब्दों की या किसी भी समाज की कई सिद्धांत होते हैं। इसी प्रकार इस समाज के भी, कुर्मी समाज के भी कई सिद्धांत हैं। यहाँ पे इनमें उच्च कोटि के क्षत्रिय, मुगल और ब्रिटिश शासन के विरोध, जमीनी अधिकार के लिए संघर्ष, जातीय आंदोलन, राजनीतिक नेतृत्व जैसे विषय शामिल है। और इस समाज के विषय में अधिक जानने के लिए आप बहुत सारे कंटेंट देख सकते हैं। विकिपीडिया पे भी कुर्मी समाज का जो है कंटेंट लिखा गया है। दोस्तों, कुर्मी समाज की इतिहास अपने आप में कुर्मी जाति की जनसंख्या की यदि हम बात करें तो आज यदि सारणी बनाकर आपको बताएं तो भारत में लगभग 1.2 करोड़ लोग जो है वो कुर्मी है। और ये यह जो कुर्मी जाति की जनसंख्या है वो 121 करोड़ की यदि हम आबादी लेते हैं तो उसमें 1.2 करोड़ के आसपास आबादी है। आबादी बहुत अधिक नहीं है, लेकिन नेतृत्व क्षमता जो है संगठन बना के कार्य करने का और सनातन हिंदू परंपरा, नेशनल सेंटिमेंट को जिस प्रकार से आगे करते हैं वो इनमें सराहनीय है, बहुत ही चीज़ है। भारत में जो है 1.2 करोड़ का कुर्मी का आबादी है। बिहार की बात करें हम तो यहाँ पे बिहार में जो है 1.41 करोड़ के आसपास इनका माना जाता है। लगभग जो है वो 10 करोड़ की आबादी में से बिहार में से हम कुर्मी समाज को लेते हैं। तो उत्तर प्रदेश में ये भारत वाला जो हम कहें कि भारत वाला कहें कि क्योंकि ये उत्तर प्रदेश, बिहार और नेपाल को आप छोड़ दीजिए तब इतना आबादी जो है भारत में कुल मिलाकर इतना करोड़ बनता है। उत्तर प्रदेश में जीरो दशमलव आठ तीन प्रतिशत करोड़ जो है वो है 19 करोड़ उत्तर प्रदेश की यदि पॉपुलेशन हम काउंट करते हैं तब। नेपाल में यदि 2.64 करोड़ की पॉपुलेशन काउंट करते हैं उसमें से 2.31 नेपाल की पॉपुलेशन के शायद ऐसा माना जाता है। 0.9% जो है कुर्मी आबादी है नेपाल में, 0.43% जो है कुर्मी आबादी आपको उत्तर प्रदेश में। बिहार में 10.61% माना जाता है अनुमानित, लेकिन जनसंख्या में जो आया है कास्ट सेंसस उसमें कम पाया गया है, ठीक है। लेकिन ऐसा लोगों का मतलब बहुत सारे उद्देश्यकर्ता और जो सामाजिक कार्यकर्ता है वो लोग बताते हैं ऐसा कुछ अनुमानित जनसंख्या हम आपको बता रहे हैं, ये फैक्चुअल ग्राउंड पे नहीं है, अनुमानित जनसंख्या हो सकता है। यदि भारत की बात करते हैं तो 1.2% जो है कुर्मी जनसंख्या पूरे भारतवर्ष में है। कुर्मी जाति के बहुत सारे लोग हैं, जैसा कि हमने आपको बताया। कुर्मी समाज जो है वो प्राचीन क्षत्रिय समाज है। कुर्मी समाज प्राचीन क्षत्रिय समाज है और एग्रीकल्चर बेस्ड है। उत्तर प्रदेश, बिहार रीजन में इनकी बहुत अच्छी खासी जनसंख्या भी है, ठीक है। कुर्मी समाज का जनसंख्या बिहार, उत्तर प्रदेश में यदि आप जाते हैं तो वहां पे बहुत अच्छी खासी जनसंख्या कुर्मी समाज के पाए जाते हैं। कुर्मी जाति के प्रमुख संस्थानों और विवरण की यदि हम बात करें तो बड़ा कार्य है और उस समय में कुर्मी समाज की अखिल भारतीय कुर्मी समाज क्षत्रिय महासभा हुआ था।
और अखिल भारतीय कुर्मी क्षत्रिय महासभा में राष्ट्रीय स्तर के संगठन है वो एक आज भी, जो 1910 में लखनऊ के स्थापना के साथ ही जो है हुआ। और उसका उद्देश्य यही था कि सामाजिक में, समाज में लोगों की शिक्षा के लिए जागरूक करना और उनके जो है जाति प्रमाण पत्र और अन्य समूहों पर जो है अपना क्षत्रिय छाप छोड़ना, ये सब कहीं ना कहीं उसका उद्देश्य रहा। कुर्मी विकास परिषद एक दूसरी संस्था है जो कि यह राज्य स्तर का संगठन है जो कि उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में बनाया गया था और शुरू हुआ था। इसका उद्देश्य कुर्मी जाति के लोगों को राजनीतिक रूप से सशक्त बनाना था और इस संगठन ने बिहार में कुर्मी जाति के लोगों को ओबीसी के रूप में मान्यता दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई थी। ये क्योंकि राज्य स्तरीय संगठन है, हमने आपको पहले ही बताया कि कुर्मी जाति का बहुत सारे मतलब चीज आपको मिल जाएंगे, कार्यक्रम है, राजनीतिक है, नेशनलिस्ट नेशनलिस्ट है, किस प्रकार से। अब आप कुछ जो है कुर्मी आंदोलन भी देखते होंगे। कुर्मी आंदोलन क्या है कि जो यहाँ पे झारखंड वाला पार्ट है, तो झारखंड वाले में क्योंकि इनका समाज का जो भी समाज है भारत में, हमने जो बहुत सारे राज जातीय समीकरण को देखा है और उनके इतिहासों को जाना है, तो हमें शायद यह बात सोचने पे ज़्यादा जो है वो गलत नहीं लगता है कि जनजातीय समाज और जातीय समाज जो है, जिनको एसटी कहते हैं आप, शेड्यूल ट्राइब्स कहते हैं, तो ट्राइब्स कहीं ना कहीं बहुत जगहों पे वो आज भी ट्राइब्स है। बहुत जगहों पे जो है पूरे सनातन हिंदू परंपरा या हम सब जो थे वो कभी ना कभी और कहीं ना कहीं ट्राइब ही थे। और हम लोग का ये भारतीय संस्करण है जो सनातन हिंदू परंपरा है, उसमें हम लोग कहीं ना कहीं से आए हैं, ठीक है। वो ट्राइब से ही कन्वर्ट हो, होके जो है जाति बना है या सनातन हिंद सनातन धर्म का विकास हुआ है। तो इस बात पर कोई, क्योंकि आप जो है बगल समाज जो है ओडिशा में, उसके इतिहास आप देख सकते हैं कि वो भगवान श्री कृष्ण को मानते हैं अपना पूर्वज, लेकिन वो ट्राइब है, ओके, वो जो है जनजातीय समाज है, लेकिन वो बगल समाज जो है वो अपना उत्पत्ति जो है भगवान श्री कृष्ण से मानते हैं। इस तरह के बहुत सारे उदाहरण हैं और इस बात से यह सिद्धांत सिद्ध हो जाता है कि कहीं ना कहीं से कहीं ना कहीं से भारतीय जो जनजातीय समाज है और वो हिंदू सनातन समाज से अलग नहीं है, बल्कि जनजातीय समाज भी सनातन समाज का ही अभिन्न अंग है या जनजातीय समाज का ही अभिन्न अंग जो है शैव धर्म की यदि हम बात करते हैं तो शैव धर्म जो भगवान शिव के पूजा करने वाले लोग हैं, मानने वाले लोग हैं, वो जनजातीय समाज ही है, भील और कीर समाज ही है। तो इस प्रकार से जो है समझने के इतिहास को समझिएगा, तभी जाके जो है हमारा देश नेशनल सेंटिमेंट के साथ जुड़ेगा, ठीक है। जो वास्तविक इतिहास है, बरगलाने वाला इतिहास हम पेश नहीं करते हैं दोस्तों। कहीं भी जो हकीकत है उस इतिहास की हम इशारा कर रहे हैं। आप बहुत सारे लोगों से सुनते होंगे या राजनीति के लिए बहुत तरीके के षड्यंत्र रचे जाते हैं, लेकिन हमारा काम राजनीति करना नहीं, हम यूट्यूबर हैं तो हम आपको जानकारी दे रहे हैं जो फैक्चुअल आधार पे जो निकलता है, दिखने में लगता है और समझने में लगता है हमें, वही हम आपको साझा करते हैं, क्योंकि हमें जो है यही मेन पॉइंट है। तो दोस्तों कुर्मी जाति के इतिहास बहुत ही प्राचीन है और रोचक है। आज इस वीडियो में आपको कुर्मी समाज का इतिहास जानकर कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइएगा। तो मिलते हैं आगे, यदि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।